स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल साइंस्टे टेकनोलजी में आज के शुक कैमरा ट्यूस्टे में हम बात करेंगे 3CMOS या CCD कैमरा के पारे में तो आई जानते हैं तो सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि कोई भी कैमरा सेंसर कलर नहीं दिखा सकता यह बात समझना बहुत ज़रूरी है सेंसर हमेशा ब्लाक और वाइट होता है यानि कि इस सेंसर सिर्फ एक इनफरमेशन दे सकता है जिसे हम लोग कहते हैं लूमिननस यानि कि वोई चीज है इतना प्राइट है जैसे कि अगर ये यह सां डार्क है यह सां ब्राइट है यही दिखाता है कैमरा का सेंसर और कुछ नहीं तो सवाल बनता है कि घ्लु और गुन राता है तो मेंने के से तेनल जाल अचरा है। जैसे कि यह तेन ब्लाग इन наिहाँ हम यह कंप्यूटर वे ले लेगाँ हूय। इसको इत्कि ब्लाक इन वाइन कर देते हैं तो यह साथ है की है बस इसे computer display करने के टाइम एक एक और ब्लू में डाल रहा है और जब ये तो भॉस्तार से और संतों को इत्राइज में करता है तब आपको कलरिमेज था जिसमेसं हो टरह एक्ट मोंपाइल फोन तो यह ज़ताब बहुत जरुभी गश्रीरह करके ठीन्लोॉ कुछ रिशर्च टेकणोलजी पीमती हम संटेसलन का स्ट शेउफफल नित रही है तो ठीक है ऐसे काम कर रहा है लोग कैमरा खरीद तो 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 समस्या क्या है समस्या यह है कि कलर यह ठीक से नहीं दिखा पाता कलर का resolution नहीं सही होता है क्यों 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 कि जो बेर filter लेकि लिए उसके सामने वह अन-balance होता है तो इसे लिए देखते हूं कि pattern में जो बायार पैटर्न है उस pattern में हमेशा आप देखते हूं कि green है red है green है फिर blue है तो यानि green double होता है तो इसको अगर टीन बराभर हिस्सों में बाटे यह बटेगा ही नहीं ग्रीन हमेशा दबल होगा तो अगर 33 MP का आपका camera sensor है तो उसमें होगा कि एराउंड 22 MP का आपका यह हो जाएगा Green हो जाएगा और एराउंड 5 MP आपका 5 से थोड़ा सा ज़यादा का Blue होगा 5 से थोड़ा सा ज़यादा का Red होगा यही सबसे बड़ा यही प्रॉबलम है कि Color है ही नहीं हो हाँ पर चूँकि आपने फिल्टर लगा दिया फिल्टर पहले ही आप फिल्टर लगा रहे हो तो फिल्टर वहीं उसका रेजलूशन आधा कर दिया अब ठीक है अब बात हो रहा है कि इससे आपको चेकर से में जाएग तो इसे फिर अलग अलग चैनल में मतलब आपने शेंसर में निकाला उसमें क्याप है क्योंकि ग्रीन वाले सेंसर में जहां पर ग्रीन निकला रेट वाले जहां पर ब्लंक दिखाए तो यहां डिमोजेंग करने के लिए वो जो मतलब समझेगे पांच मेगापीशल वह फोट ह करने में बहुत टाइम मतलब एक खास कंप्यूट कार लगाना पड़ता है उसको प्रोसेस करने में यह इसी लिए है कि महलब उसमें समझ रहे है हर चैनल में अलग अलग डेटा है और उसको कैलकुलेट करना आप सीधे नहीं दिखा सकते तो इसी कारण से डिमोजे का प्रोसे सथे कंप्यूल कूषिश करे आँ करने के लिए इस मेसा है को स्यौण के क्या है, इस ले प्रोसेसिंग मेखा सकता है, अगर आप रोग अड़ सथ है कर रहा है, तो बहुत है आप तो इसका सबसे प्राव्लम करता है इसमें कोई डाउट नहीं आप देख रहे हैं मुझे देख रहे हैं आपका 99.99% परसेंट कामरा जो आप यूज कर रहे हैं उसमें यही है तो ठेक है अगर इसमें प्राव्लम में तो क्या कोई solution है solution है बेसक है इसे हम लोग कहते हैं ब्रैक प्रिसम मतलब प्रिसम का एक खास तरकात है मार्केट में चाहें तो खरी सकते हैं इसमें अगर आप वाइट लाइट डालेंगे तो यह तीन अलग हैसमें बांट देखा और इसमाल ऐसा नहीं कि सिर्फ केमरा में होता है इसका इस्तमाल यह हाई क्वालिटी के प्रोजेक्टर में भी किया जाता है तो किया यह जा रहा कि फिजिक्स का इस्तमाल करके प्रिसम ऐसे अरेंज किये गए हैं कि वो तीन कलर को अलग कर देता है और उसके बाद आपको मेरा अधा हरा का एक निला का वेसा है है सटीनो और थी चैनल को कोई उसके पाँ सिधे आठ जीनिगा रहा है, वो तो पुना जाके इसकता है साथ ए नुए रसकार के प्रकॉसिकैनल कोछी भी निमाग तक यह रहारा है इससे जो accuracy और resolution आता है, resolution इसलिए आता है, मैंने बता है, mathematically कि आप गेस कर रहे हो कि लाल यहां पे रहा होना चाहिए, नीला यहां पे ऐसा होना चाहिए, हरा यहां पे ऐसा होना चाहिए, वो कितना भी अचाप कर लें, मतलब 5 megapixel का अगर आपको एक ते ता है, ठीक है, यह 5 megapixel इसका यह 3 sensor दे रहा है, 2 megapixel 5 megapixel को दो देगा, क्योंकि यह accurate है, absolutely accurate है, और इसका यह, मतलब लो light sensitivity जाधा अच्छा होता है, मतलब इसमें प्रिजम से light जा रहा है, तो खराब में रहा है, ओविसलिए प्रिजम यह बहुत हाई क्वेंटिक होता है, दूसरा, प्रिजम यह से यह light को छाटता है, जिसे कहते हैं हम लोग wave guide, beam splitter, यह जो ऐसे छाटा जाता है, यह reinforce कर देता है, मतलब जो light बटेगा, वो एकदम clear cut बढ़ता है, इसमें प्रोजेक्टर हम लोग इसे चलाते है, यह एकदम बल्ले बल्ले चीज़ेस में कोई doubt नहीं है, और आपको एकदम ह broadcast industry के लिए बल्ले बल्ले, कि सीधेव camera से record को सीधे दे दो, तो यह बहुत अच्छा है, ऐसा नहीं कि वहाँ है, रेंडरिंग में लगा रहे है, वो सब का समस्या हटा देता है, तो हकीकत में ऐसा क्या हुआ, तो आप यह समझे कि broadcast industry जो भी है, जो भी TV आप देखते हैं, आ PCD स्टार्टिंग में चलता था, और अगर एगदम पहले जाएंगे, जो पहली बार कलर टीवी बनाएगा तो उसमें भी यही किया रहा था, तो समझी, स्टार्टिंग से ही आडिया था, कलर सेंसर इतना सस्ता होना, अभी पॉसिबल इसलिगा कि बेर फिल्टर आ गया, ले अगर आप क्रिकेट दिखा रहे हैं, हरका टीम का पड़ा अलग होता है, वह रंगी बदल जाएगा, अगर वह फोर फोर आउट पुट चाहिए, तो यह करने का सबसे असान तरीका है वही है, तीन अलग कलर रख लो, मतलब सांती से प्रिजम है, प्रिजम चांड दिया, र रेजलूशन भी बढ़ गया है, क्योंकि वह मैथमेटिक गेस नहीं काता है, प्रोसेसिंग भी आसान हो गया, और मतलब हर ची अच्छा हो जाता है, पस धाम बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि मतलब समझ रहे हैं, एक सेंसर के नहीं आप तीन सेंसर लगा रहे है, ठीक आपक प्रोडकास्टिंग में तो इस फिक्स है, आपको साहिध ही कोई ब्रोडकास्ट में ले हाँ, अब एकदम इमर्जनसी वाला हो सकता है, कि एदम रन इंगन करना पड़ रहा है, कहीं पे तो ठीक है, और अब बात करते हैं, और अब बात करते हैं, औलबिक 2020 का, चांसे नहीं बनाया जारहा है जो जापान में डिखाया जाएगा, जो 8K में ब्रोडकास्ट करें है, 8K 60 iq. अब आपको 8K 60 iq. उनके तुरण जटकालेजरे बहुत कम यहारा है, जो 8.60 iq. को रिकॉर्ड कर सकता है, एक या दुक्का है, तो यहां पर किया किया चाना है, रिकॉर्डिं मेगा पिक्सल तो 33 मेगा पिक्सल के अगर मैथमेटिकली करने कि हां भाया मतलब यहां पर रेट ऐसा होना चाहिए कर लेगा प्रोसेसर लेकिन नॉर्मल चीज इतना च्छोटा कैमरा में नहीं होगा तो वहाँ पर वापस सब लोग आने लगे यह ठीकर तीन सेंसर लगा देत कि बहुत जहां जब दिखातेगी कैसे डिलीवरी थी तो स्लो कर रहा है क्योंकि ब्रॉडकास्ट कैमरा हर समय फुल स्पीट पर चल रहा है वो हर समय 120 या 240 फ्रेम पर सेंट पर रिकॉर्डिंग कर रहा है कंटिनुसली रिकॉर्डिंग कहा ना गलत हुग यह मतलब पर किया देता है जैसी आपको रिप्ले दिखाना तब आप उसको स्लो कर सकते हैं तो यह सब करने के लिए अगर आप ट्राइक कि विए एक कामरा मदब एक सेंसर लो आपको प्रोसेसर लगाना पड़ेगा या तीन-चार आमने प्रोसेसर लगाने पड़ेगा तब जागे वो फिल्टर का फ्रेम जो है इफिशेंसी घटा देता है तो इसलिए मतलब बहुत तारी कैमरा कंप्री जो 2020 ऑल्रोबिक्स के लिए कैमरा बनाया जा रहे जा रहे एक्तम फॉस्ट टाइम होगा 8K 120 फ्रेम पर सेकेंड या 8K 240 फ्रेम पर सेकेंड डाइरेक्ट ब्रोड्कास तो चाहें तो आप इसको मतलब आई इंटरनेट का किसी का पाइपलाइन बहुत बड़ा रहा तो इसको दिया जा सकता है तो यह सब करने के लिए ज़रूरी है तो यह समझें कि यह कोई हुखा वाला चीज निए ब्रॉडकास अनुशी पर चल किया और बीच में तो बढ़ आए फाइब का एक तम फील अचानी आता लेकिन जैसे से बेर की क्वालिटी अल्गोरिधम प्रोसेसर अच्छे होते गए तो काफी क्लोज आ गया यह मतला अभी कर आप मार्केट में इस त्री सी मॉस वाला खरीना चाहते है बहुत फरक नहीं पड़े आपको कि त्री सी पड़ा रहें बहुत फरक नहीं पड़ेगा इसलिए छोटे-छोटे कैमरा में नहीं हटाने लेगे लेकिन अभी आप जो इलेक्ट्रोनिक न्यूस गैदरिंग है उसका रिक्वार्मेंट होता है कि इसमें तीन से होता कि वह फोर-फोर-फोर टू दे सके और 8K में तो यह म करना है तो इसलिए यह ट्रिपल सेंसर वाला टेक्नोलजी जो है यह वापस आ रहा है और 8K के प्रिजम आप सस्ता हो रहे है तो यह वापस अभी चल रहा है इसमें इनका बहुत बढ़िया सिस्टम है एक बफर फाइबर लगा है एक आर फाइबर एक ग्रीन फाइबर एक इसलिए तो यह था मेरा प्रेजंटेशन अध्री संसर यानि त्री सीदी आठी सीमोज सेंसर के बारे में कैमरा क्यों बनाए जाता है उमीद करता हूं कुछ देखने को मजा आए हो अगर रहा है तो लाइक कर दिए जो सब्सक्राइब कर दिए उससे मेरा काफी बला होगा नहीं अच्छा लगा नहीं पसंद आया कोई बात नहीं आप डिसलाइक कर सकते हैं मैं कहूंगा डिसलाइक दो बार दबाएं उससे मुझे पता चले को कि इतना ना पसंद हुआ है मैं आपसे कहूंगा कि कॉमेंट लिखे कि मैं हर कॉमेंट के ज़ाद देने की कोशिश कर अपने वीडियो देखा है कि मुझे बहुत खशी हुए धन्यबाद